शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें शिषि मीशान निर्वान रूपं विभं व्यापकं ब्रह्म्हवेदस्वरूपं निजम मेर गुणं मेर विकल्पं मेरी हम चिदा काश मा काश वासं भजे हम मेर युण रखिग स Schuld कर दकिदाकन का रहा हम कर तके की मेर व्यात्ष मम्हव normckingव रहा कर विकल्शार काश टकुच्च का वासं मान दो मेर वासं का शब्याद यादा भास सब्सक्राइब किजि के लिए सुखिब किश्यों कर दोग्र, हुआ दो एंटा टा सोटा था धया हुआ। हुआ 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 है हुआ हुआ है पीजे जी बाओ जी अरे तु आजकल आफिस में क्या दिन बर पथर तोड़ने का काम करता है नहीं बाओ जी क्यों अरे तेरे हाथ के दिने खुर्द रहें बाओ जी आपके पैर मुलायम है जहर बात है एक महान खांदानी इंसान होगा तो उसके पैर फूल की पंखड़ी की तरह मुलायम तो होंगे आउच्छे आउच्छे एवाई ने ने बहुत मुलायम है तुकांदे पैज़े पैर दोड़ दिया मलाई की तरह दबाना जी बाओ जी ठर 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 ये क्या लगा रहा है मिटी का टेल है क्या नहीं तो भाओ जी खोपर का तेल है अच्छा ये खोपर में से आचाना घासलेट कब से निक पानी गरम कर दिया है नहीं आप बाहर नाएंगे अंदर तुम क्या कर रही थी घर में काम करने के लिए पकला नी दख लो जाएी तुबमेले हाइदा काम गुलत करती। अबुगू को कर रही हो, पुएशे है थिशे थे थिशलत, भी dissolve भी। मेरे कहने पर जो चलेगा वोजीटे जीते मेरे गार थेट्दू कीक्त करा! सुनी बहुक के पिताजी जा रहे हैं बहुत अच्छा करें जान जुटी उन्से एक बार मिल तो लो पहले कुछ खा तो लू नाचता तो कर लू मिल तो लू कि यहां जाज़े को नाचता नहीं दी है क्या देदी है पापुजी तो यह से मेरे तरफ भूर को रुके क्यों देख रहा है यह जब नाना की जाएंगे तब मैं स्कूल जाओंगा तो जब तक हम मुझी को देखते रहेगा मेरे पेट में दरफ शुरू हो गया तो मैं जब उता लो अपनी बई दुनिया तो मार भी खाती है तो क्या मैं मार खाओंगा अजाज़त देजिए आप गए नहीं अब तक मैं मेरा मतलब मैं सुना था कि आप जाने वाले हैं तो बड़ी जल्दी जा रहें मैं समझा था कि चार-पान दिन और रूख जाएंगे तो जी नहीं मैं शहर में किसी काम से आया था सोचा आप से और बेटी से मिलता चलू जैसे ज्यादा दिन बेटी के ठेड़ना में ठीक नहीं समझते बिल्कुल सही करें बेटी के घर में पानी भी नहीं पीना चीए नहीं दुनिया अजी बेटर नना जी के पाउच हूँ जुग जुग जी ओ बेटे बहुत बड़े आत्मी बनो और उसके लिए मन लगा के पढ़ो अच्छा बेटे अरे नना ना बेटी हमारे पाउने चूती अत्परम जी नमस्कार जो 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 बाउजी हम इनको छोड़ गया रहे हम कि सरदर्द के गोलिया लो असली असरदार सथी सरदर्द के गोलिया लो इस्के सरदर्द मैं ठीका टाभी कि अधिवाले इद्रा अवश्य होता होगा बाबुजी एक आधा दर्जन गोली लेकर रख लीजिया बत्पर जरूर काम आईगी साहब पहले मैं तेरा सरदर्द तो गायब कर दूँ, तो सुन बेवकूफ इन्सान, इस घर का मैसर हूँ, और जिस घर का मैसर होता हूँ, उस घर के सर में कभी सरदर्द पदा हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम दर्द की वो गोलिया हैं, जो गोली के सर सर दर्द भागा देती है, मगर हम मेरे सामने बैट मेरी बातों को मन लगा के सुन दर्द रह जाएगा सर गायब हो जाएगा अरे तेरी तबे धल्की हो जाएगी अरे वैसे भी तुझे से मुर्जे की बीवी कौन सी स्वागन होती है पैदाशी मुर्दा होती है अरे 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 सुन तो मुझे सरदात की गोलियां बेचने आया था मुझे एमालिया पाड़ पर खड़ा कर दो मैं उसके सर में दर पैदा कर दूँ मुझे गोलिया बेचेगा पते हो गईगी जिसका नाम फर्ज है वो भी तो एक कर्ज है जिसका नाम फर्ज है वो भी तो एक कर्ज है पर्ज समझ कर हाँ पर्ज समझ कर तुझको हर एक कर्ज चुकाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है जिसका नाम फर्ज है वो भी तो एक कर्ज है पर्ज समझ कर तुझको हर एक कर्ज चुकाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है बुराई कर दो एक कर्ज चुकाना है सांसे देकर कर्ज चुकाना है तुझको पवन का सांसे देकर कर्ज चुकाना है तुझको पवन का आग की सेज पे सोके कर्ज चुकाना है अगन का मिटी के बदले तुझे को, मिटी के बदले तुझे को, मिटी दे कर जाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है जिसका नाम फर्द है, वो भी तो एक कर्द है फर्द समझ कर तुझे को, हर एक कर्द चुकाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है काम कोई मुशकिल ही नहीं इनसा में अगर हिम्मत हो काम कोई मुशकिल ही नहीं इनसा में अगर हिम्मत हो हर कर्द चुका सकता है वो देने की अगर नियत हो एक मा का कर्द ही ऐसा एक मा का कर्द ही ऐसा जिसे अदा न कर पाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है जिसका नाम पर्ज है वो भी तो एक तर्ज है पर्ज समझ कर हाँ पर्ज समझ कर तुझको हर एक तर्ज चुकाना है बुराई को अच्छाई में एक रोज बदल जाना है वेल डन, मैं बॉइ, वेल डन तुम पर जितना भी गर्व किया जाया, कम है थैंकिसर लेडिज औज जेंटमेन सथ तो यह है के रवी स्कॉलिज की शान है वो आजकल के नौजवानों के लिए एक जिन्दा मिसाल है जो अपनी पढ़ाई और गुजारे का खर्च बढ़दास्ट करने के लिए पार-टाइम नौकरी करता है रवी कोई अनात्र नहीं है उसके माँ बाप भाई सब हैं लेकिन उसने कभी किसी से कोई मदद नहीं दी क्योंकि उसका मानना है कि इनसान को अपनी जिन्दी का बोज खुद अपने कांदों पर रखकर आगे बढ़ना चाहिए उसके साथ तो इश्वास और बेमिसाल कारणावों के लिए मैं कॉलिज की तरफ दो एक मिनट एक मिनट मैं वाता हूं ठेरिए ठेरे अपने फिल साब ठेरी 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 अरे वापरे आप इस लड़के के तारीफ में जमीन आसमान के खुलाबे मिला रहे हैं तो मैं इसके तारीफ में दो शब्ट कहना चाहता हूं गर इजाज़त हो तो ले सर बहुत जरूरी है बहुत शुक्रिया दोस्तो ये लड़का अगर अपनी कमाई पे खुद जीता है तो क्या कमाल करता है अपने लिए तो जानवर भी जी लेता है ये महान नहीं है महान ये उस वक्त होता जब मैनत ये करता और पेट किसी और कभर जाता रास्ते पर कदम इसके चलते और मंदिल पर कोई और पहुंच जाता इस संसार के बाजार में महान वो कहलाता है जो औरों के लिए जीता है अपने लिए नहीं जीता है ये पिन बुलाया महमान इतना लंबा भाशन जाड़कर चला गया कौन था ये सर ये महाशय मेरे पिता जी है तुम्हारे पिता जी? राम पिता जी श्री आत्मा राम जी ये करम विर नहीं है शब्द विर है सारी जंदेगी शब्दों के तीर बहुत अच्छे चलाए इन्होंने मगर महनत के लिए हाथ पेर कभी नहीं चलाए आजा है बेटा हम आपसे नाराज है हम आपने बात नहीं करते हैं अरे क्यों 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 आप संडे को आनिका कह गए थी मगर आये नहीं अरे बेटा तुम्हार चाचा पढ़ते है ना उनका इम्तान चलवा था इतले नहीं आ सके अरे इंदियाम तो मेरी भी थे मगर पढ़ाई के साथ साथ आपका इंजुसार भी किया अच्छा बाबा माफ कर दो गल्ती हो गए आइंदा मैं इस बात का ख्याल रखूँगा अब ये चोकलेट कौन खाएगा थैंक्यू थैंक्यू चल पपी दे रवी भावी भावी ये देखो मैं तुमारे लिए साड़ी लेकर आओ पैन के देखना एकदम निस इंडिया लगोगी भाईया फ्लाट हो जाएगा फिर तो मैं तुमारी शादी पर पहनूँगी तब तक तो बुड़ी हो जाओगी जाएगा भाईया तुमारे लिए शाट लाएँ रवी मेरे पास बहुत है ये तुम अपने पास रखो अरे भाईया मैं तुमारे न आपकी लेकर आया हूँ दुका अंदर वापिस लेगा नी और मैं इसे पहन पाऊँगा नी प्लीज मा का है अंदर मा पड़ा मा रवी बेटे कैसा है तु बिल्कुर फसला कैसी हो मैं अच्छी हूँ मा मैं तुमारे लिए ये साड़ी लाया हूँ और बाबुची के लिए भागवद किता ये सब इतना खर्च करने की तुझे क्या जरूरत थी बेटे मा मेरे ख्याल से तुमा घर के लिए कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ मैं तो चाहता हूँ कि मैं भया की तरह घर की हर जिम्मेदारियों में हिस्सा लूँ घर की हर काम में मदद करूँ बेटे जिस तंगी की दौर से एक घर कुजर रहा है उस दौर में हमसे कुछ ना लेना भी अपने आप में एक मदद है तेरी इस परिवार के लिए कितने लोग है इस दुनिया में जो अपनी जिम्मेदारिखुद समझते हैं और अपना फर्स परचानते हैं काश औरों की तरह बाबुची भी यह जानते कि फर्स जदाना कितना आसान है और निभाना कितना मुश्किल करने कितना ले चुके हो तुम एडवांस में ले चुके हो तु क्या हुआ अगले मएने के ड्वाइडवांस भी जादो var醉 new wa res वाइबाप मेरे साथ क्यूं हुजक्ञत करते हूज मैं नहीं दे सकता नहीं दे तुमको सेट से पगार लेकर दिखाता हूं अब चलो भी देल हो रही है पगार लेने दो हमाश जब कोई बड़ा आदमी किसी छोटे से आदमी से बात कर रहा हो तो मामूली आदमी का बीच में तुम नहीं हिलाना चाहिए पगार लेके दिखा अभी देखो कैसे लेके दिखा पीज़े अड़ो हम जा रहे हैं शर्मनी आती तुम्हें हर रोज आफिस में लेट आते हो ना खुद काम करते हो ना दूसरों को काम करने देते हो हर मिने की तनखवा अडवास में पहले से ले लेते हो सुदर जाओ वनन नौकरी से निकाल दूगा मैं अगर मैं आपको अप अपने डाट फिटकार वापिस लेकर मुझे सीरिस लगा कर माफी मांग लेंगे मेरे घर में आकर एक ऐसी बीमारी ने अड़्डा जमा लिया है जिसे देखकर डॉक्टर डर जाते हैं दवाईयों को मौत आ जाती है मौत खुद काम जाती है क्या मतलब है तुबारा सारी कमाई डॉक्टर ले जाते हैं सर घर में एक मत खाने को पैसा नहीं बचता है सर बहुत दुख हुआ जूंकर मैं जानता था सर आप जैसे घरीबों का हमदर्द नर्म मिजज इंसान मेरी दुख बरी दास्तान सुनेगा तो बिना पानी के मशली के तरह तलब उठेगा नहीं आत्मराम जी दुखी मत हो अरे मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि तुम इतने परेशान हो तुम्हें पैसे मिलेगा जरूर मिलेगा अभी और इसी वक्त मिलेगा तकलीफ करनी की क्या जरूबत है यह तो मेरा वर्ट है सई का आपने से हेलो आत्मराम जी को एक मीने की तन्वान आडवांस में दो राइट नाव प्योए आत्मराम जी तन्वान ले लेजी जाए बहुत बहुत कभी ने उनके पास से भी ना गुजरे यह देने जा रहा था आपके लिए मैं इसे थोड़ी भोल सकता हूं तो मैं चलूं सर आजा तन्खुआ ले लेना अच्छ कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि क्या है कि आज आज ढके अथकियों में लग रहें आप अज़िए काली लग रहा हूं मतलब हो नहीं तो लाइगला ढरा चला अब भी लाती हूं का विद्या कि अ कि आपके तबीद कुछ ठीक नहीं लग रही है कि मूह में तोले भर की जबान एक खाली हिला देती हो वस तब है ठीक नहीं लग रही है अरे हमारी तरह मेनत करोगी शरी की में खुन जला कर पसीना बनाओगी तो पता चलेगा है Hey तो इतना जारी मलिक मिला है के जरा सी-खल्ती उती हुती तुपार काट डलता है वो आज मैंने का साब महीना पूरा के पागार दो करता नहीं तुमसे गल्टी हो गई पागार काट बढ़ा किया पढया है उसकी कमाई से चलता है मेरी नमाही क्या है आटे में हमक्स नहीं वह भी नहीं कि भाउजी ये रहा आपका चमेली का तेरीी साज देखाई ये है मेरा बेटा करточно मेरे रीड की हट्वी मैं वहाँ खुशनशीब कि मुझे तुझ जी अउलाग मली में मुझे जादा खुशनशीब तुम हो कि तुमको मुझे साब बाप मिला है। ऐसी उची विचारों की बातें करने वाला अपनी बातों से लफंगा, नालायक, रवी क्या लड़का है साफजिं के लिए पर्फेक्ट मॉदल, पर्फेक्ट अबसलूटली ये वोकर साफजिं के लिए भी क्या कमाल का मॉडल है देखना कि बेस्टाल से सिगर्ट होल करता है खोल रिंग खैंसल। मुझे खैंसल। आज भूल नहीं है शी इसने तो सिगर्ट सुलगा ही नहीं, फोटो क्या लोगी हाँ, नहीं सुल गई सिगर्ट भी कैंसल। ओ मैं गुटनेश, क्या मॉसल्स है अरे मेरे कुप थेक्ट है नहीं क्या सुल। विचमिस के लिए पर्फेक्ट मॉल है अरे, यह तो पानी में चला गया That's terrible निकला, निकला, निकल गया जिए पैंगा है चल, चला उटे प्राव से लिए लीजा तब है यहीर डिक तेनी गडब है मेदनी पर शेंबू के लिए क्या मॉढल है एक तम परफेक्ट एक्स्क्यूज मी यह जाओ प्रूप क्योज प्रूप क्यों प्रूपकर अच्प्षा लेकी यह पताला एक मोटा वो तु छापके लिख देगी, before use, after use, खाने के पहले, खाने के बाद, और क्या चाहिए साई, मिस दूदवानी, मिस दूदवानी, अरे तुम लड़की लो, काम छोड़कर इधर क्या करता है, हम सब काम छोड़कर नहीं है, हमारा मिल्क ब्रेक हुआ है, बाबा मिल्क ब्रेक ह सडासर बेमानी है, उसको मैं याद दिला देगी, उसकी नानी, कल उसको मेरे सामने लाओ, मैं उसको ठीक करती है, अभी तुम लग जाओ बाबा, जाओ काम करो, time is money, जाओ जाओ, मिल गया, मिल गया, मिस दूदवानी मिल गया, एक first class handsome model मिल गया, बिलकुल तुमारी पसंद का, अरे उसे देखोगी, तो आँखे खुली की खुली रह जाएंगी, अरे पहले मेरे को देखने दो, किदर है तस्वीर, आ, यह रही, क्यों मिस दूदवानी, है ना दम वाली बात, handsome गोरा रंग, अरे इस तस्वीर को ए मामी शैंपू के इस्तेहार में चापोगी, और मा की शैंप बात करती है, यह क्या माडल है, यह दिक्ता मिले का Πागल है, बिल्कुल थाइर रहएज पाकोवास. क्या बात करती हो दूदवानी? हलो मा इंडिया लैंगवज, तमीज से बात कर, मैं तेरी बास है Missुदवानी हा, सॉरी मिस तूद्वानी मैंने इतनी मेहनत से जान जोख हम में डाल कर यह तस्वीरे उतारी और आप इसे हट लासर बोगस कह रही है और यह तो इमोशनल हो गई चड़ी अरे बाबा ऐसा नंगा पंगा फोटू चापेगा तो सेंजर खला खला रिजट कर देगा नी तो शैंपू के लोग कपड़े पहन कर लगाते हैं अरे मैं भूल गई एक काम कड़ो इसका बाडी का फोटू काट इसका जो शिकल है ना इमामी शैंपू के इस्तिहार में चाप दो जाओ फोटू आँ फोटू देना क्या ज़रूरी है ज़रूरी है अरे एक दफा इसके बाडी का मेरा मत तो फोटू फिर से देख लेए मैडम मैडम खरेदा भैस देकर आया है भैस मिस राधा और मिस दूदवानी आप लोगन को सक है कि हम दूद में पानी मिलाते हैं इसलिए हम भैस को आपके सामने दोहने के लिए लाए हैं अरे खड़ा राब यह भैस के आगे बिन बजाना तो सुना था लेकिन यह पहली बार भैस के आगे डिस्को मुजिक का पुगडाम हो रहा है बबाँ अजी बात यह है कि जहां हमार तबेला है ना पास में एक डिस्को है तो 24 घंटे उसमें मुजिक बचता रहता है और यह सुनती रहती है हाँ और अगर डिस्को मुजिक बंद कर देना तो यह दूद देना भी बंद कर देगी अरे इतना ही नहीं इलेक्शन का जब टाइम आया तो यह वोट देने की जीद कर रही थी हमने बहुत समझाया कि देखो भैसरानी अभी भैसों को वोट देने का जमाना नहीं आया जब आएगा तो देना तब जाके समझी है हमनी रामवती और आप तो पोजिशन यह है कि अगर डिस्को मुजिक बंद कर देना तो यह दूद देना भी बंद कर देना और यह याद आए इसके पहले कि मुजिक खतम हो जाए हम जरा दूद दो ले मिस दूदवानी मुझे लगता है हम बेचारे पर यूही शक करते हैं अगर यह बेइमान होता तो थोड़े हमारे सामने दूद दोता मुझे लगता है हमारा लाक्टो मीटर दूद चेक करने का आलाई खराब है अब खुद ही देख लो जहां डिसको म्यूजिक बंद हुआ उसने दूद देना भी बंद कर दिया यह यह लो दूद और डेट के पियो अब तो मन में संका नहीं है ना नहीं अरे गरीब आदमी की सराफत पर सक मत किया करो पाप लगेगा आकास वानी की बढ़ी पहन आज आप सब डट के खाएंगे क्योंकि आज आप सब का बिल रभी अदा करेगा क्यों तेरा मरन दिन है क्या क्यों हमीसे चतुराई है मौडर बन गए तो हमीसे बस्तमीज करने लगे यह देखो इमामी शैंपो क्यों बच्यों है तुम्हां इमामी सेल बढ़ा दिया और क्या चाहिए तुम्हारे थांहरे जाए आपकी ऑफिस के चिचोनी लड़कियों ने मेरी इजादत के बगार मेरी चंद मुल्टी सुल्टी तस्रीव रहे खिच ली है क्या देखिया है और आप इस तर्म चपवा दिया किस ने हग दिया आपको इस बात का ए मिस्टर चलाने की जरूरत नहीं है लोग हमारी एजनसी में अपनी तस्वीर चपवाने के लिए हमारे दफ्तर के चक्कर काटे हमें मसका मारते हैं मैं ऐसे लोगों को जापन मारता हूँ एक तो तुम्हें बिना कोशिश बिना बिना महनत के मॉडल बना दिया उपर से हुश्यारी दिखाते हो अरे मॉडल बनाने वाली मुफ्त में मॉडल बना दिया अहां अब आए मतलब की बात पर मॉडलिंग के पैसे चाहिए अरे जिस तरह दूसरे मॉडल्स को मिलता है वैसे तुम्हें भी मिल जाएगा दूगी कैसे कैसे are you बहुत करने कम क्षम sto혼 अरे अरे दादा दादा देख लूंगा दे दे लेना अने क्या देखता है मिलें दे लिए डेक्री है सेध धनी राम जी अगर आप चाहते हैं कि आपकी मिल के मजदूर हड़ताल न करें और आपकी मिल के चक्के रेल गारी के चक्के की तरह चुक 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 कि यह क्या है पैसा कि पैसे से मुह बंद करना था नहीं जी राधा जी के पिता श्री यहीं रहते हैं क्या गाम है जी उनका फोटो उतारना था मुझे प्रेस के लिए चेट जी ओ प्रेस वाले अब से मिल लाये हैं मुझे क्या हूं वह आक कि तंषिर भेपर मेरे छापना जासे हैं क्या अंचोर्य चल्दी जा रहे हैं और यून वाले जा रहे हैं चेट जी देख लोगा मैं आपको अरे ठीक है देख लेना बहुपो कि नहीं अप्रा अब कौन है आप जी आपकी सब्पुत्री राधा जिस महाविद्यालय में सिख्षा पा रही है उसी महाविद्यालय की विद्यार्थी परशत का ध्यक्ष हूं मैं अच्छा आइसी बैठो आभारी धन्यवाद क्या नाम है तुबारा रविंद्र मुखोपाध्या है जी रवी हमार माविद्यालय में वारशिक समारव होने जा रहा है तो हमारे प्रद्यापक महदने हमें ये निर्दिश दिया है कि इस वर्श की सबसे मानि-जानी और बढ़ी हस्ती को ही सभापती पत के लिए बुलाए जाए और आप तो जानते हैं कि इस वक्त शहर में आपके कपड़े के मिलके और आपके बड़े दिल के कोने-कोने में चर्चे तो यही कारण है कि हम आपसे निविधन करने आये हैं कि आप इस वर्ष के हमारे माविध्यालय के वार्शिक स में सभापती बद्ग्रान करने का कष्ट करें निवेधर के कोई आप शक्ता नहीं भाई हम अवश्या आएंगे सभापती महद्रे आपकी तो मैंने जितनी प्रसंदा सुन रखे थी आप उससे भी बढ़कर निकले अगर आपकी अनुमती हो तो एक चभी उतारना चाहता हूं वार्शिक पत्री का में च्छापने के लिए अब अश्या अब आप मातों श्री अप्रणाम आप बेर में में लगन्ने हो तो में अधिने हो गया आप भी साथ में खड़ी हो जाईए आप कि पिश्बी अगर आपकी अनुमती हो तो हां जरूर जाओ अभारी अभारी पोटो किछ गए अब सीदे हो जाओ जिए याओ Department अब गर्णव स्कार्ण में आपक। एस्क्योज मी ये है प्रक्राइब ना आप लोगों का बहुत बहुत दन्यवाद राधा से मिली है छी खुल के मिली है कर तक्रते हो गया मेरा काम हो गया अब किया कह में है कि इतना अच्छा लड़का है जब बात करता है तो मुझे शहराफ़त तपकटी है मुझे लड़का पसंद हे कितना शर्मीला है का हे हुआ ? मैं बूछती है का है वो ? का हुआ है वो... क्या हो QR को विथ्रमाशरक ओई अरे वो भी जो कैम가리 रटका हैं बॉझा है भागशा आगा की बढ़ाते हैं आ कि अगण कर दो तो हम बात आगे बैदाय क्या आप बात करती हुआ क्या आपक़ अर्ण फारंचादी की बात शुरु कर देती हो आपको पता है वो यहां क्यों आया था हाँ पोटो उतार ने क्या आपको मालब था हाँ यह तो बड़ी खुशी की बात है भाई पिता जी आप भूश में तो है आप क्या बोल रहे हैं मना करने के बजाए आप खुश हो रहें कि वो तस्वीर उतार कर चला गया अरे मना किस ब हाँ हाँ गामा पहलवान नारी सुरक्षादन आप एक हरे राम हरे यह सब क्या हो रहा है अरे मेम साब आप अब कहा बताएं यह हमारे पहलवानों की बहादुरी का और काम्याभी का और इस काले मूँ वाले की परबादी का जुलूस है अच्छा फिर क्या हुआ अरे हो ना क्या था मेंचा इस पहलवान लोग है न सब हमारा दूद पीते हैं तुम्हारा दूरी अपने बाप कमाल समझ के छेड़ रहा है और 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 सारे पहलवान उड़के बहा पहुंचाते और देदनादर बदमाज की पिटाई करते हैं उसकी हड्डियों का हल्वा वाना डालते हैं उसका मुझ काला करते हैं और मुझ कला करके गधे पर बिठाते हैं जैसे कि महराज को बिठाया है क्यों बेकल मुहे सुखी है ना गधे पर हराम खर देम साथ ये नाम नी पढ़ा आपने कामा पहलवान नारी सुरट शादल इसलिए लड़किया इनकी आरती उतार रही है इनका अभिनंदन कर रही है इ भगवान आप पांचों को और बलवान बनाए और हम जैसी बहनों को बचाने के लिए और गुंडों और बदमाशों का मुझ काला करने के लिए हजार गुना शक्ती ही दे गामा पहलवान की गामा पहलवान की मेरे भाईयों मैं भी आपके बहन समान है इस रिष्टे से मेरी इज़त और आभरुबी बचाना आप सबों का करता भी है आप बिल्कुल ठीक क्या रही है पहन जी बताईए आपको कोई तकलीव है हाँ जी आज आपकी इस बहन की इज़त खत्रे में है पहली क्या कहा खत्र मैं इस कत्रे का पत्रा बना दू अब बताओ बताओ ये कौन फक्कर की अवलाद है जिसने आप की तरफ आँक उटाने की हिम्मत की अब क्या बताऊं जी बताओ पैन इस गामा पहलवान नों बताओ वो कौन है वो किस महले में रहता है हम उसे पुराने इस त्यार की तरफ कर देंगे उसके हट्डिया टोल कर रख देंगे बस इना बताओ उदर ना की है जबी इस इंसान चड़क पर किस खुश किसमत इंसान का इंतजार कर रही है आप जी आपका कर सकता हूं मैं आपकी यह बीडी या सिग्रण दूफ सुलगाने के लिए अपना भला चाहते हो तो चुप चाप मेरे फोटो और नेगटिव मेरे हवाले करते हो क्या लग रही है आप अगर आपने मुझे आज मेरी जान भी मागए होती तो शायद मैं हस्ते हस्ते देते था अगर फोटोग्राफ और नेगटिव नहीं दोगा नहीं दोगे नहीं दोगे आपकी दोगे ओके अगांगु रुस्तम दारा आओ मेरे भाई आज तुमें करनी ही है कसकर इस लड़के की धुलाई कदर दानो मारो मारो लड़का है चालू पहलवानो कदर दानो मारो मारो लड़का है चालू मारो मारो लड़का है चालू कर दोगे चालू तुम सब मेरे भाई हो राखे की राज निपाना पहला के इजद की खात चांपर केल जाना तुम सब मेरे भाई हो राखे की राज निपाना पहला के इजद की खात चांपर केल जाना पहलवालो कजरदालो मारो मारो लड़का है चालू मारो मारो लड़का है चालू कर दो कि यूज़नों को मैंत गहीं है तुमने अपने भाईयों के साथ मिलके मुझे बहुत रुलाया है बहुत हिलाया है तुमने मुझे बल्कुल हिला दो या हमिशा के लिद्धा दो मैंने भी अपनी रक्षा के लिए चंद बहनों का बंदबस कर रखा है तो बुला लो ना चमेली खमेली गमला गमला मेरी बहनों अनमोल गहनो मेरी बहनों अनमोल गहनों मारो ताली करो रखवाली मारो ताली करो रखवाली अरे ओ पहलवान बच के कहा जाएगा तू जान पे है बनाएए खत्रेश मेरी बहनों अनमोल गहनों क्यों आएपा ताली करो रखवाली मेरी बहनों अनमोल गमनों अनमों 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 डगवाली मेरी खत्रेश मेरी बहनों गहनो पल्सक्राव नियुटे अजय करें गमा शरम से ही मर जाए कहां जा रहा है पिछा तूड़ा के चल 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 कली में बे सरम कले खाहा हम झाए कहां जार में लेशा कोड़ा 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 मा दो में यहां आए क्या हुआ झिबेटा क्या पना मेरे सीने में दर्ब हुर मेरे सीने में दर्धे और रह आई अरे बाबा मैने इसको लागभर कर आ исп़ें पारिश वी अला करो सर्ति लग चाहे तो ऐसा दर्ध होता ही है मैं अभी दर्ध ठीक हो जाएगा कना कね कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए कि अज़िए करने वाले थे ना हाँ सब्सक्राइब सब्सक्राइब और वर्मा जी आप चालान का रेजिस्ट्र लेकर फॉरण में परदाईएगा जी सब्सक्राइब कि अज़िए अज़िए कि अज़िए आप तक है आत्मारम जी वां मुझे देख कि विज़किक क्यों खरिया मैं तो ठीक हूं लेकिन आपकी खेर नहीं तो उसमांच बहुत गुस्पे में मुझे हाँ आपको फॉरान अंदर बुला है कि मेरी बूल तो नहीं खुल गई जूट बोलते हो तुम जूटे हो एक नंबर के जूटे इतने बड़े आदमी होकर जूट बोलते हो तुम्हें शरम नहीं आती बालों में सफेदी आगी मगर सफेद जूट बोलने की आदत ने गई कि लिए के कैंसरे की बिमारी का पहाना कान थैज Corinth Man a में तो सब कुछा है अब सचाई सामने आ करें यह तुम प्रेंगे जबाइन को सुनने की आदत on समझें पर एक बात और आप मुझको नोगरी से अलग नहीं कर रहे हैं बलके मैं आपको मालिक बने से अलग कर रहा हूं I dismiss you from the post of boss ship of my job understood get lost अब मेरी बारी अरे आज तो आप देर से आने वाले थे इतने जल्दी ओफिस से लोटा है जल्दी से लोटा है क्या मतलब यूं समलो को मैं हमेशा के लोटाया हूं क्या मतलब मैंने वह दो नोकरी छोड़ दी क्या आप ने नोकरी छोड़ दी ना इंसान को जमाने के साथ चलना चाहीए अगे बटे वाले तो पीचे वाले आएंगे कैसे घुडए जल्दी रेटाय नहीं हूंगे तो जवानों को नोक्री को देगा पहले मेरी सुनों बाद में आगर-मगर करते रहे न सरकान एलेक्शन में वोट डालने वालों की उमर 21 साल से घटाकर 18 साल करती है तीन साल कम इसका मतलब हर इंसान को अपनी जिंदगी में नौकरी भी तीन साल कम कर दी चाहिए 25 साल में रेटार होने वालों को 52 साल में रेटार हो जाना चाहिए आज में बहुंद साल कम गया हूँ आज सी बिस ने लिए वह so जोड़ी आखर मैंने नोखरी न चोड़ी तो देश का क्या ऊगा वुड़े अगर रेटार नहीं से विए तो नोजमनों में बेकारी बढ़ जाएगी कई बाउजीーン झाये तो मैंने अपनी ऐक नौकरी सबस्के साल हो उसे काम करने की क्यों होई और पर नहीं पूरिए और मैं बात और कहूं जिस बाप के दो-दो जवान बेटे हो उससे काम करने की कोई जरूए नहीं और वैसे भी आपकी उमर काम करने की नहीं है तुम मेरा बेटा थोड़ी यह तो भगवान एक ही रहा है जो मेरे दावन में डाल दिया इसको चिंता है मेरी नौकरी चली गई इसको मेरे स्वास की चिंता है मेरे तकी चिंता है मुझे सारी सिंदगी बिठाकर ला गएना अर्था मेरे साब को काम करने की कोई जरूरत नहीं भगवान हर जीव जनतों के खाने का इंतिजाम कर रखा फिर चाहे वो खुद की मैनत का हो या दूसरे की मैनत का चीना हुआ हुआ है अच्छी कविता ना बाबुजी रभी यह क्या बत्तमीजी है शर्म नहीं आती बाबुजी से ऐसी बाते करते हुए कमाले वहिया मैं तो अपने कोर्स की दासमलुका की कविता क किसी पर सच साबित होती हो या आपको पुरी लगती हो तो मैं भाफी चाता हूं देखो रभी इस बार तो तुझे माफ कर देता हूं लेकिन आज के बाद अगर तुमने पर कभी है आज के बाद का वही आज के बाद तो कोले शुरू हो जाएगा फिर वही पढ़ाई वही वही पार्ट टाइम जाब बस अफसोस इस बात कर रहेगा कि बाबुजी की अच्छे-च्छी और मिठी-मिठी बातों से और नसीज़तों से महरूम रहना पड़ेगा क्या करूं मजबूरी है कि अज़ा कि अज़ा इस बेदिंग ब्यूटी राधा की खूबसूरती ने तो दिल आधा कर दिया रे इसके गोरे-गोरे गाल तो देखो क्या लाज टॉमाटल जैसे है मन करता है इसके गालों को चूम लूँ इडियोट यह तस्वीर मैंने यहां पर चूमने के लिए नहीं लगाई है इस देखने के लिए अगर यह सब करना आए तो अपने कमरे पर जाओ जोखे सूखे जोखे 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 तुम भी लगे जाओ मिल गई तुम भी लगे जाओ जोखे म क्या बाद हैं चार दिन से आफिस नहीं आई है यहां आराम करती नुस्य सूंस कुर। मैंने बॉला मुझे तो डर है कही उसने कॉलेज की दीवारों पर मेरेधी फोट मेन लगा दी मैं तो किसी को मुह दिखाने के लाइक ही नहीं रहेंगी इतने पड़िशान होने की क्या बात है प्यारी जैसा मैं बताती हूं वैसा कड़ेगी न तो तू क्या लोग तेरे को मुह दिखाने के लाइक नहीं रहेंगे वो कैसे बताती हूं मैं जात्पा, दरम, करम और मज़भ को नहीं मानता हूँ जब से यह दुनिया बनी है तब से यहां सिर्फ वहां बैठा है जाकर पकड़ ले जानस अच्छा है जैसा पताया है वैसा ही करना जा नहीं मुझे माफ कर दीजिए मैं अपने किये पर बहुत शर्मिंदा हूँ बिना इजादत आपकी तस्वीर ले ली उसके लिए मुझे माफ कर दीजिए नहीं पहले आप मुझे माफ कर दीजिए आचा किया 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 आप यहां कही से आईगे दरसल आप नहीं जानते हैं क्या मैं इसी कॉलेज में पढ़ती हूं आचा जी तो फिर वह फोटोग्राफ वह एर एड एजनसी का क्या चक्कर था वो मेरा पार्ट टाइम जॉब है जो मैं शौकिया करती हूं चलिए कम से कम मेरी और आपके सोच यहां पर आकर मिलती है कि आप पढ़ाई भी कर रही है और पार्ट टाइम जॉब भी कर रहे हैं आपके भाई कैसे हैं कौन से भाई वही गंगू गामा रुस्तम धारा आप मुझे दो चांटे मार दीजे दो चार गालियां दे दीजे मगर पीती बाते मत दोरा ये बहुत अखली बती नहीं जी सुनिये मुझे आपसे कुछ खास बात करनी है आप मेरे साथ कोने में चलेंगे कोने में इन्हें कोने में क्यों ले जा रही है आप आने के बाद बताती हूं चलिए न सुनिए कोई नहीं देख रहा पूली मेरे कमांद से निकला हुआ तीर तो वापस नहीं आ सकता मगर आपका तीर अभी तक कमान ही में है ना जरा खुल के कहिए मेरा मतलब है कि आपके फोटोग्राफ तो चप गए मगर मेरे फोटोग्राफ ता भी तक आपके पास ही है ना प्लीज वो फोटोग्राफ सा नेगेफ मुझे वापस देदीजे चलिए वापस कर दें तरह एक बारा मुझे चलिए मरे आपके अलम यह चलिए पर मुझे ना कर देने जानाक कर लगा कर दिल पर वजन लगकर तो प्यासे श्टाइल शेब और है दो समझ दो क्या हूँ? I love you I love you ठीक है? ठीक है थोड़ा बाजुमे था, खर चलेगा इसी बात को आप थोड़ा जोड़ से बोलिए ठाके मेरे दोस्त सुन सके आपके दोस्त सुन सके? I love you नहीं क्यों? कहीं ना मेरे दोस्त सुनेंगे नहीं नहीं मैं आपके दर से बोल लेता हूं कि आप कुछ कह रही है नहीं दोस्तों यह मौतरमा बड़ी प्यार से मुझे कुछ कहना चाहती है आप लग जरा गहर से सुनिये बोलिए आप लोगों के बीच पिकर मत करो मुन्ना आत तो वो चली गई कल कॉलेज की पिकनिक है दूसरे मुलागात के लिए तो यार हो जाओ रभी दोस्तों जरा गहर फरमाए इन देवी जी की एक चीज मेरे पास है जो मैं आप लोगों के बीच सरे आप इन्हें लोटा देना चाहत। ना ना यहां नहीं यह ना ना कर रही है चले हम इनकी बात मान लेते है लेकिन मेरी भी एक शर्थ है कौन सी सिर्फ एक बार मुझे यह है छू ले बस इतने से बात है इसमें क्या है लोग तेरे हाथों ने छुआ मेरा हाथ तूने मुझे कहां छुआ तेरे हाथों ने छुआ मेरा हाथ तूने मुझे कहां छुआ अभी वही की वही है बात अभी वही कि वही है बात तुने मुझे कहा छुआ तेरे हाथों ने चुआ मेरा हाथ तुने मुझे कहा छुआ कहा छुआ, कहा छुआ दाए गैं, दाए गैं विसे, विसे हमने छुवाँ है तुमसे लेपते बावों कुछुआ है हमने बावों में सिमटे ग plagay हमने चुवा है तुम से लिपट के बाओं को चुवा है हमने बाओं में सिमत के तेरे तन ने चुवा मेरा तन तुने मुझे कहा चुवा तेरे तन ने चुवा मेरा तन तुने मुझे कहा चुवा अभी आगे बढ़ी कहां बात तुने मुझे कहां चुआ तेरे हातों ने चुआ मेरा हाथ तुने मुझे कहां चुआ कहां चुआ स्क्षा पुआ हां चुआ हां चुआ हां चुआ हां एसे छुवा तुमको शर्ब हाया भुला दे अपनी लगों की हन्नी मोहरी लगा दे एसे छुवा तुमको शर्ब हाया भुला दे अपनी लगों की हन्नी मोहरी लगा दे ओ तेरे होठों ने छुए मेरे होठ तुने मुझे कहा छुआ ओ तेरे होटों ने छुए मेरे होट तुने मुझे कहा चुआ अभी पूरी हुई कहा बात अभी पूरी हुई कहा बात तुने मुझे कहा चुआ होता है जोना क्या तुम ही सिखाद हमें चुने का नमू नजरा चुने का नमू नजरा तुम ही बताद हमें होता है जोना क्या तुम ही सिखाद हमें डाओ आओ आओ लाओ आओ आओ तन छुए तन और मन में हो दूरी वो भी कोई मिलना है वो है मजबूरे ओ तन्छुए तन्नार मन में हो दूरी वो भी कोई मिलना है वो है मजबूरी छूना वो ही छूना जिसमें मन को मन चूले एक शकल याद रहे सारा जहां भूले अन्छुए रहे जजबात तुमें मुझे कहां चूआ तेरे हाथोंने चूआ मेरा हाथ तुने मुझे कहां चूआ तेरे हाथोंने चूआ मेरा हाथ तुने मुझे कहां चूआ पूरे एक लिटर डाल दिया ना डाल तो दिया है एक लिटर बहन जी लेकिन विजय बाबू को बोलना दो महीने हो गए बिल चुक्ता नहीं गिया तुम्हारे कितने पेसे बागी हैं पूरे 700 रुपए 700 रुपए आती एक तारिक तक बिल अदा कर देना भेंजी हमारे भी आगे भी बच्चे हैं आखिर हम भी तो किसी के जवाबदार हैं अच्छा आप एक काम करो इसमें से आदा लिटर दूद निकाल लो बच्चे को और उनके चाय के लिए आदा लिटर दूद काफी है नहीं बेंजी रहने दीजिए रहने दीजिए क्या बात है सपना आख तुम इतनी उदास क्यों हो क्या बता हूं बोलो ना क्या बात है मैं सोच रही हूं घर का खर्चा बढ़ गया है और आमदनी कम हो गई है क्या मतलब मैं मैं कुछ समझा नहीं है बाबुजी जब काम करते थे बले घर में तीन चार सो रुपे देते थे घर ग्रैस्ते में कुछ मद्यत हो जाती थी मगर अब तो सहारा भी क्या है उम्र के साथ साथ हर आदमी को रिटाइर होना पड़ता है इसमें बाबुजी का क्या दोश है दोश तो हमारी किस्मत का है इस घर में कमाने वाले सिर्फ दो हाथ और खाने वाले पांच आदमी यह भी कोई उम्र है रिटार होने की मेरे बाबुची को तो देखा है आपने, आपके बाबुजी से पांच वरस बड़े हैं, मगर आज भी काम करते हैं वो सपना, मुझे तुमसे यह उमीद नहीं थी, कि तुम मैं इस तरह की घटिया बाते कर सकती हो तो और क्या करूं मैं, कुन की तरह फिस्ते रहते हैं हम लोग, जिन्दे की जीने का मत भी खत्म हो गया है तो महीने होगे, तूच का बिल नहीं दिया गया, तीन महीने होगे, घर का किराया नहीं दिया गया मगर इन सब बातों से बाबुजी का क्या संबद है अगर बाबुची रिटायर हो गए है, तो कोई दूसरा काम तो कर सकते है न? सपना, बाबुची घर में दो मैने क्या बैट गया है, तुम्हें उनका घर पे बैटना अखर ने लग गया अगवान न करें, लेकिन अगर उने को ऐसी बीमारी लग जा और उपिस्तर पर लेट जाएं, तो तुम तो वो आरत हो जो अपने बीमारी ससुर को इस हालत में छोड़कर माई के चली जाओगे अजे, अजे बेटा, क्या हुआ अजे बेटा? मा, मेरे चाती में आज फिर से दर्द हुआ आप लोग किस किसम के माबाप हैं? बच्चा ज़रा सब भागता है, खेलता है या कुटता है, तो अकसर उसके सीने में दर्द हो जाता है आप लोग को इसकी ज़रा भी परवनी हैं? आप लोग इसे एक बार डॉक्टर को दिखाना भी कुन आसिप नहीं समझते हैं? I'm sorry क्या बात है, डॉक्टर साथ? कोई परिशानी की बात तो नहीं? आपके बेटे को इसके दिल में सुराख है सुराख? जी हाँ, सुराख जो इसकी जिन्दगी के लिए बहुत खतरनाक हो सकता है लेकिन डॉक्टर साब मैं ज्यादा घवरानी के जरूत नहीं है इसका इलाज हो सकता है, ऑपरेशन से आपरेशन के लिए कितने पैसे लगी है? यही कोई पचीस से खजार पचीस हजार? डॉक्टर साब, पचीस हजार का इंतिजाम करना मेरे लिए बहुत मुश्किल है नामुम्किन तो नहीं है वैसे भी फिलहाल आपरेशन की जल्दी नहीं है लेकिन दो साल के अंदर अंदर अगर इसका इलाज हो जाए तो बहतर है वरना इसकी जिन्दगी को खत्रा हो सकता है और जब तक इलाज ना हो जाए बच्चे को खेलने कुदे मत दीजिएगा ठीक है डॉक्टर साब जहांसे भी हो जैसे भी हो मैं पैसों का पूरा इंतजाम करूंगा मेरा एक ही बच्चा है और उसकी जिन्दगी के लिए कुछ भी करूंगा ठीक है आप परसों आ जाईए तब तक और भी दूसरी रिपोर्ट्स आ जाएंगी और आज ही मैं अपने सीनियर विजिटिंग कंसल्टेंट डॉक्टर बटचारिया के साथ इसके इसको डिस्कुस करके रखूंगा जी और हाँ इस बच्चे का खयाल रखियेगा आके मा आई बेटा मा घर कब जाएगे भायों बहनों और माताओं आप लोगों से मेरी प्रार्थना है कि ये मंदर इसकी बाहर की दीवारें और बाहरी हिस्सा बहुत पुराना हो चुका है जिसकी मरमत करवाना आवशक है तो हरी राम जी आप धर्म के नाम पर कितना लिखवाते हैं मेरी तरह से सवा दो रुपे लिख लीजिए महाराज लिख लीजिए लोगों को अरे आप बहां बैठे हैं कहिए आपके नाम के सामने कितनी राकम लिखो लिखा आपने धर्म के नाम पर मंदर की मरमत के लिए 201 रुपे चंदा देने का वादा किया है मैं चाहूंगा कि ऐसा महान व्यक्ति धर्म के बारे में आप लोगों से दो-चार शब्द कहें सुनिये है आपफे में ज्यमा रख लिया हाँ हा रख लिया क्यूंऐ हाँ आज शाम अजकあれ की चाना है यादय मुझे नहीं पीजय सम्ना क्या लादधे तुम्लग नज़कर के पास कर जा रहे हूं कि अजय को डॉक्टर भटचारे के पास ले जाना है डॉक्टर के पास क्यों मा डॉक्टर का कहना है कि अजय के दिल में सुराक है मैं कुछ बोलूं यह वहम है वहम का हिलाज लुक्मान हकीम के पास भी नहीं था अरे मैं बिल्कुल ठीक कहता हूं बेटा यह आज कल के डॉक्टर जो है बिल्कुल डाकुव की तरह होते हैं डाकुव एक मरता माफ करते हैं मगर डॉक्टर बिल्कुल माफ नहीं करेगा यह डॉक्टर अपनी जिये परने के लिए अच्छा आजम को चीर पाड़कर रख देते हैं बाद में जिब भी नहीं लगाते हैं आंक का इलाज करने जाओ तो लाश उटा के बार फेक देते हैं लेकिन बाओ जी डॉक्टर ने एक्सरे देखकर का है अरे लानत भीजो ऐसे एक्सरे पर ऐसे पुराने एक्सरे चौरवजार में दो रूपे में मिलते हैं मरेव आदमी का एक्सरे देखा कर कहते हैं तो यह बीमारी है मुझे खुद देखो ना बच्पन में एक डॉक्टर ने का तुमको बहुत खतानाक बीमारी हिलाज करो वहना चे में मर जाओगे यह बात को 40 साल हो गए माज तक नहीं मरा अभी तक जिन्दा हूं और उनी दिनों मेरे दोस्त को डॉक्टर ने का तुमको भी यह बीमारी हिलाज करो और उसने घबराक इलाज कराया तो तीन में में मर गया मैं आज तक जिन्द अ बोध़ाज करें लेकिन क्या मंदिर ना बहुत प्राना हो गार्वाद है तो सबने अपनी हैसित के हिसाब से चंदा देने का वादा किया तो में इनी कुछ वादा कर दिया उसके लिए कुछ तो कितने रुपे चाहिए बाओ जी ज्यादा नहीं सिर्फ दोसो एक रुपे नहीं दे सकता तो कोई बात नहीं मैं मंदिर चला जाओंगा सब के सामने खड़े होकर हाथ जोड़कर एक एक पैर पकड़कर नाक रकड़कर शमा मांग लूगा सबसा बोलूगा भाईयो मैंने बाओ जोटन होादा किया थैंध्यं नहीं दे सकता मुझे गालियां देलो मगशे जूतालो मगर च्रफ यह सकता क्या होगा क्या इसे भी बूड़ों को इचज़ चती क्या जा रूट होँटा जाता तो जवानी जन आदी तव आक जनानी जाती तो नौकरी ज Sophia जाती तो इससार में इज़ती चली जाती। क्या फरक पड़ता है। जिये जिया इसा कभी हो सकता है। मैं तो अपने पिता की इज़त की भगवान के समान पूझा करता हूं। आपकी इज़त चली गई, तो मैं समझूगा मेरे शरीरी में से जान चली गई। पिताजी, ये, ये ये लेजे बाबुजी रवी, ये क्या बतमीजी है, वापस कर देख पैसे बाबुजी को मैं इसमें से एक पैसा भी बाबुजी को नहीं दूगा रवी, देख, देखो तुम बेटे के साथ खेल रहे हो, उसके जिन्द holiday के साथ खेल रहे हो, तुम कॉनसा मजब, कॉनसा धर्म ये कहता है के बंदिर की दिवारेबना दो और उसके बहले इक मासु मच्झे की दिवार करती है, तोसे खिरा दो कोई धर्म कोई मजब पैसा नहीं कहता और अगर कहता है तो धर्म धर्म नहीं है अधर मैं मंदिर के लिए चंदा जी इस घर में रहने वालों के खुद की जिन्दीगी भीक के चंदे की तरह गुजर रही है हम लोगों की ऐसे थे किसी कुछ चंदा दे सके डेख रवी मुझे तुझ से जिन्दीगी अपार्ट नहीं सीखना यह बाभूजी की फर्माइश है और उनकी मेरे पैसे नहीं दूगा मेरे पैसे नहीं दूगा मैं आखरी बार तुमसे कह रहा हूं मेरे पैसे नहीं दूगा मैं तो भूली गया कि पैसे भी तुम्हारे है और बच्चा भी तुम्हारा है भला मुझे क्या हग पहुशता है हाप की पैसों पर हग जदाने का यह लो तादाची आपके पैसे है कि लात्त बच्चतme oh कि shouldn't we erre romance įहं वह थो क्या बूल वलो मनमेख छूआगी मत रखो क्ध जी तुम्हारा ही वो बाते आपको बुरी तो लगी होंगी लेकिन लेकिन क्या एक तरीके से देखा जाए तो उसकी बातों में सच्चाई है अपनी खुशी अपने मज़े के लिए हम कब तक अपने बेटे विजय को मेहनत की चक्की में पिस्ते रहेंगे उसका खून पसिना एक करते रहेंगे आपने कभी विजय की हालत देखी है सुबह शाम जानवरों की तरह मेहनत करता रहता है हर घड़ी एक ही लगन रहती है उसे अपनी माबाप को खुश रखे उन्हें रती भर भी तकलीफ नहों और हम हम उसके प्यार का उसके अच्छे विचारों का गलत फायदा उठा रहे ह इंटरवल से पहले माबाप बच्चों की परवरिश करते हैं और इंटरवल के बाद बच्चे अपने माबाप की सेवा करते हैं तो अपनी जो है ना इस वक्त इंटरवल की बाद की कहानी चल रही है इसलिए सेवा करना उनका धरम है मेवा खाना अपना धरम है हां और इस मे जी की मिसाल लो बाप की सिर्फ कहने पर 14 साल के लिए बनबास पर चले गए थे और शरवन कुमार माबाप को डोली बिठा कर कंदे पर उठा कर तीरोतों पर घूम रहा था मैं तो अपने बेटे से खाली सेवा खरा रहा हूं मैं कॉन्स के कांदे से लटक रहा हूं राम चंद मैं कोई बगवाद सुनना नहीं चाहता जापना काम करें जा तुम गई नहीं अब सक कर्जा मांगने चले आते हो और फिर यही कर्जा उतारने के लिए तुम आठ की बजए 16-16 घंटे काम कर तो तुमने कभी यह सोचा है कि इस शरीर को भी आराम की जरूत होती है आखिर यह सेहत कब तक तुमारा साथ देगी जब तक मैंनत करता रहूंगा सर मगर तुम इतने रुपयों का आखिर करते क्या हो बात यह सर कि पहले मेरे पता जी नौकरी करते थे अब उनकी नौकरी नही है इसलिए मेरी पूरी यही एक कोशिश है कि मैं ज्यादा ज्यादा काम करूं ज्यादा कमा हूं ताकि अपने माबाब को किसी भी किसम की कमी या तकलीव का एसास नहोने दू लेकिन माबाब को भी एक बात सबज लेनी चाहिए कि जब कमाने वाले हाथ कम हो जाये तो खर्च करने वाले को आपने हात रोक लेने चाहिए कोई बात नहीं है सर माबाब की सेवा में मुझे रती वर तकलीप नहीं होती ल्टा शुख मिलता है खैर, जैसी तुम्हारी मर्जी, समझाना मेरा काम था, समयना ना समयना, तुम पर है Thank you sir खैर, जैसी तुम पर है झाल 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 आप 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 अरे इसके तो नर्स छूट गई है पाबुजाई तो आप पाबुजा आप कर सकता है पीज़े पीटा आगे कोल आगे कोला मुझे नहीं बोले रही है यह बेजुबान अपनी जुबान बंद करके हमेशा हमेशा के लिए इस दुनिया से दूर चला है दुनिया की नज़र में इसकी मौत उचाई से गिर कर हुई है मगर इसकी मौत का जिम्मधार कोई औ किसे मारा इसे बिटा मत कहिए मुझे मुझे बिटा मत कहिए आपके मूँ से बहुत खेलोने लगते है यह आप ऐसा लगते है जैसे कोई गाली दिरा रही है क्योंकि आप सिर्प इसे से प्यार करते हैं अपने आप से प्यार करते हैं अपने घर से प्यार करते हैं अपने मत करता रहा है आपने इसकी हैसे से बढ़कर इसे सेवा के उम्मीद की और सेवा के मैदान में अंदादूं दोड़ते दोड़ते जब यह ठोगर खाके मुझे पर गिना तो मेशा के लिए मौत की गोड़ में चलागा गए इसे मारा गया है खुण हुआ इसका और यह खुण है अपने वफादार बेटे के घुली है और हाँ इसकी आपके काम आसके है चीर फार करने वाले अस्पतालों में लाशे भी खरीदी जाती है लिजा कर भी जा रहा है ये जा रहा है जाते जाते अपने बेटे की जिंदगी की आखरी इंस्टॉल्मेंट पुसूल कर लीजिए बेदानी एती हिंगा, एिजानी! एजे, एजे! क्रोप एपकर एजाएएएएएएएएएएएएए द siihen एकार एगार्णी एकार में हिंगा लुबेफ और जुबेगार पुबेज मैं थीजर भ्लुफ गिल्वा अवर्ट फुर के वाल जो भीज़ार अवर्टी थीज़ एवर्टी बगैजर्टा वे दोट्टी पापा बारिश में भीग रहे हैं उनको सर्दी लग जाएगी खबरा मत बिट अब तेरे डाड़ी को कुछ ली होगा वो दुख की गर्मी और गरीबी की सर्दी इन तमाम दर्द के मौसमों से बहुत दूर चले गए प्रचो दयात रवी बेटा इस पगड़ी को यहां बैठे हुए सभी बुजर्गों से छुआ लो ताके उनके आशिर्वात से ये बच्चा अपने बाप के जिम्मेदारियों का बोज अच्छी तरह सभाल सके लो बेटा प्रचों से खर चुआ अपने पिर दो बाप के लो पंड़ जी पूजा पूरी हो गई जी हाँ सपना वाचे बैटे चलो अपने घर मतलब आज के बाद यू लोग ये लोग इस घर में नहीं रहेंगे फिल्कुल नहीं क्योंकि इनके सर से साया उठ चुका है मेरी बेटी विद्वा हो गई है जाजू कपिता स्वर्गवासी हो चुका है मेरा दामाद अब इस दुनिया में नहीं रहा है और उसकी मौत में तलवार बनकर हमारे आपके बीच के संबंद के धादों को काट डाला है और जब तुमने अपनी अउलाद अपने खून को नहीं बख्षा उसे चबा चबा कर खा गए तो अपनी बहुत टोते को क्या बख अपने अपने अश्वारा में कोई फर्क नहीं आना चाहिए आत्माराम जी मैं अब भी सिंदा हूं मरा नहीं हूं समझे इसलिए मैं इन बच्छों को यहां से ले जा रहा हूं नहीं भाई साब ऐसा जुलूमत कीजिए सपना हमारी बहु है इस घर के इज़त है इसे आप क वैसे भावी के लिए इस घर में क्या रख घा है कहते हैं हर पतनी की तमन्ना होती है कि ससराल से अरथी पर लेट कर पती के कांदें पर सवार होकर विदा हो अब पती तो पहले ही अरकी पड़ सवार होकर विदा हो चुका वो कांदा खाक हो गया इमा जो इनका सहारा था अब इनकी लिजगर में क्या बच्चा जाने तो जाने तो चलो बिटे ऱ बच्चा जाओ के विजब एष्चंश सन्तों में करना करह तो यह थो लिधान आख एफिड-मँic कर दो कर दो कर दो कर दो कि उब हुआ एई जगद प्ता तुहीं साफ कर dzięki का जो अपनी ऑवलाद की हिम्मत को बराने के लगाए उनकी हिम्मत को तोड़ता रहा अपने सवफ और अपने गलत के खाटिर अपने फाईवार और अपनी ऑवलाद को कुछ लता रहा और अपने सौफादार बेटे को अपने फर्माइशों के खातिर बली चड़ा दिया खुद अपने खूल का खूली है नहीं नहीं यह बिल्कुल गलत है मेरे पिता कातिल नहीं है उनकी खुशी के लिए मैंने अपने आपको खुर्बान किया है और यह कहां का इंसाफ है और ए आप से यही एक बिंती है कि अगर मेरा दूसरा जनम होता है तो मुझे इसी पिता के घर में जनम देना है ताकि मैं अपने पिछले जन्म के अधूरे फर्ज अगले जन्म में पूरे कर सकते हैं भूल गये तुम के एक बेटा होने के साथ साथ तुम्हें बच्चे के पाप हो भूल गए तुम के तुम्हारा बेटा दिल का मरीज है भूल गए तुम के उसके दिल में सुराख है भाईया तुम्हारे जनम कम पढ़ जाएंगे मगर बाबुजी की फर्माईशे कभी कम नहीं होगी ऐसा इन्सान जिसने एक नन्ने बच्चा को यतिम कर दिया उसे करी स कारी से सुजह मिलनी चाहिए करी से करी सद इसका प्रसला हम करेंगे है रचा दो करना ज़रू करना मेरे साथ इंसास मत करना मैं मłęम हम हो हम रखा रूँ मुझे मेरे छिए की सजा जरूर दोना। लक्षमी रात देख रही हूं रामलाल जी की आहां गया है बहु और पोते को लाने के लिए बाबु जी बाबी और अजय को ला ले नहीं बेटी तेरे बाबु जी बदल के आया है ऐसा लगता है बेटी की चीता की आग में उनकी सारी पुराईयां चल गए अरे अजय तो चलने हमार साथ खेलने नहीं मुझे डॉक्टर ने मना किया मैं खेल नहीं सकता यो विश लाजो बेटा पेश्च बेटा पेश्च बेटा अब जाने लगे तो अब अपने दादा से नफरत करते हो क्या है दादा जी वो गोल बेटा ना जी कहते है कि आप मेरे पिता जी के कातिल है दादा जी कातिल क्या होता है मुझे देख लिए बेटा कातिल ऐसा होता है क्योंकि मेरे अंदर एक खुद्गर्ज और मतलबी इंसान रहता था के जिसने अपने मतलब के लिए तेरे पिता को मेरे बेटे को मेरे दिल के टुकड़े को अपने मतलब की भेट्ट चड़ाएब अच्चू अदमाराम जी मैंने उस रोज आपके घर में सब कुस्त साफ साफ कह दिया था उस बात को मैं बार बार दोहराना नहीं चाहता और नहीं आपकी बेज़्ज़ती करना चाहता हूँ बेटर होगा आप यहां से इसी वक्त चले जाएं रम्लाल जी एक पापी गुनेकार को परहची तो एक मौका नहीं मिलेगा मैं अपने बेटे के लिए तो बाप का करतव नहीं निबा सका लेकिन अपने बहु के लिए बाप का ए अपने पुति के लिए दादा का करतव निबाने के एक मौका मांगता। सिर्फ एक मौका आप मुझे एक बार एक बार इन बाच्चु को अपने ग़र ले जाने दीजी बस कभी नहीं अब भी आपके घर कभी नहीं जाएंगे सपना जी अज्चु को अंदर ले जाओ लागा इन मत ढटा ये मेरे सामने से इस जब सब मेरे पास है तो मैंने की कोई कदर नहीं की मैं जब चले के तो ऐसे लगा जैसे किसी ने मेरे सर से आकाश और मेरे पेरे उतला की जमीन खीज ली करनेकार मूं मैंने अपने बेटे को कोई सुख नहीं दिया मकर वह सारा सुख मैं इनकी जुली में डाल दूँगा मैं अपनी सासे बेच-बेच इनकी परवरिश करूँगा आत्मा राम जी जो इनसान जिन्दगी बर खुद दूसरों पर बोच बनके रहा हो वो इनसान अपने बुढ़ापे के कमजोर कांधों पर किसी और की जिम्मेदारी का बोच कैसे उठाएगा यह नामुकिन है यह मह जूली में डाल दीजिए मैं हमसे भीग मांगता हूं अध्मागां जी हुल्टा मैं आपसे भीग मांगता हूं महर बानी करके चले जाएए मैं हध जोडता हूं आपके अपने दामाद की महुत का सद्मा बड़ी मुश्किल से सेहन कर पाया हूं और अब अपनी बेटी और शवासी के महत में देख पाउगा चले जगी यहां से अब चले जाएगे रप लावजी रप लोग जी तबाजी, तबाजी ना, अचे, और मत बिटा, और मत बाभजी बाभब बाभजी ना बेटी, ना मुझ बापी के पारे मच्च हुआ तो इस बापी को पराइचित कही कौसार देते बेटी चल, अपनी घर चल चल बेटा अरे रवी, तुम बून बॉरिंग सर तुम यहां दिन में इस वक्त, अरे तुम तो छे बजे बाद यहां पार्ट टाइम जॉब किया करते थे, यह सब सर, आजकल मैंने रात के साथ साथ दिन में भी काम करना शुरू कर दिया है क्या मतलब? आप कहा करते थे न, सर, के चार घंटा पार्ट टाइम जॉब करने की जगा, अगर आठ घंटा फुल टाइम जॉब करूंगा, तो तनखा भी फुल मिलेगी, मेरा मतलब है के साथ सो की जगा, पन्रास रुपे मिलेंगे बिल्कुल कहा करता था, लेकिन तुम तो अपने कॉलेज और पढ़ाई के खर्चे करी यहां काम किया करते थे, यह समझ लीजिए, कि पढ़ाई और कॉलेज अभी पार्ट टाइम हो गया है, और नौकरी फूल टाइम अपने पोते के इलाज के सिल्सले में आपसे मिलना चाहता हूं, देखिए, आज शाम को मैं मेडिकल कॉन्फरेंस अटेंट करने के लिए बैंगलोर जा रहा हूं, नेक्स वीक आपने पोते को लेकर आ जाईएगा, ओके, अच्छे, बहुआ शुक्री डुक्र साब, हस्तेलाल हिंगु पर जिनों ने आप लोगों के लिए अपनी जान देने का फैसला किया है, चाहिद आप लोग जानते नहीं, यह भूख अर दो दिन अगर चलती है, तो आपके प्रिया नेता और मेरे पिता भगवान को पैरे हो जाएंगे, हमारे नेता हस्तेलाल हिंगु आप। अरे, गदे की अुलाद, मैं क्या मर गया हूँ के तु मुझे अमर कर रहा है। मैं तो जिन्दा हूँ, मरे हुए आदमी को exclusive है. तो मेरे पेटा है के कसाई है। आरे डॉक्टोरों को बोलाओ प्रेस वालों को बोलाओ मेरी पॉब्लिसी टी करो हाई हाई यह जान से प्यारे जैडि जी मर गए…. हाई क्या बताऊं बेहनो । यह हाई मेरे पहार जैसे हटे-कटे पती को खा गई ना ये स्ट्राइक होती ना ये दुनिया से चले जाते हाइ मेरे पती हाइ मर गए एजी हाइ मर गए नेरे पती डैरी यह क्या मज़क है ये मदाप नहीं हकीकत है बेटी अगर मिल के इस ट्राइल खत्म नहीं हुई तो मैं तबा हो जाओंगा दस दिन बाद मैं मर जाओंगा उसी मौत की याद से रहसल कर रहा हूँ मां तुम्हें भी शर्म नहीं आई इस रहसल में तुम भी विद्वा का लिबास बैट गई जीताची अपने पती को मां लेकिन इसमें मेरा क्या खुसूर है तेरे बापुने कहा कि रहसल पप्ली होनी चाहिए मतलब ऐसे लगना चाहिए जैसे यह सच मुच इसलिए मैंने कप आखरी दिन आपका नहीं होगा आखरी दिन होगा उनहार ताल करने वालों का अगर मैंने उनहार ताल करने वालों का सुर्टाल ना ठीक किया तो मेरा भी नाम राधा नहीं मैंने वालों का सुर्टाल करने जादा हमकि तो मैंन। भीगी हुए बच्छार से उस पर देखे तू प्यार से पाने पाने हुए मुझ्या पानी पानी हुए मुझ्या पानी में जो धीगा बदन तन से तेरे निकली अगन मैं जल जल गया खुडिये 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 आज बदली ने मुझे जूमना सिखाया आज बदली ने मुझे जूमना सिखाया आज बदली ने मुझे जूमना सिखाया इतने चिकने तेरे अंग ये सुनेहरे तन पर बूंद पड़े बूंद नहीं ठहरे दो पर बाहों में रह जाने दो मौसा के संग पह जाने दो इतने चिकने तेरे अंग ये सुनेहरे तन पर बूंद पड़े बूंद नहीं ठहरे पहली बार दिल को लगाया पूलों का मन शोलों का तन लगकर गले आई जाने मन में जल जल करा खुडिये पानी पानी हुई मुंद याँ पानी पानी हुई मुंद याँ Namaste, Dr. Saab Namaste Please sit down इस बच्चे को तो मैंने पहले देखा है जैना यह मेरा पोता है मेरा बेटा वीजे इसे चेकप के लिए आपके पास पेरे लाया था यह यह इसका एक्सरे है हाँ, मैंने आपके बेटे से इसके इलाज के लिए कहा था लेकिन फिर वो आया ही नहीं वो आ नहीं सका अपने बाप के लिए बेटे का फर्ज निबाते निबाते इतनी दूर चला गया के जमसे इंसान जीते जी कभी लोट कर ला नहीं सकता ओ, शुमा करना इसके वैसे इलाज के लिए कितना खर्च होगा कम से कम 25 से खजार तो लगेंगे करावटा इलाज इलाज तो किसी भी हालत में होगा मेरे पोटे की जिन्दगे मेरे लिए दुनिया में सबसे ज्यादा कीमती है इसकी जिन्दगी बचाने के लिए में अपनी हिस्से की बागी जिन्दगी बेश तानूँगा वह जरू कराँगा आउंगा डॉक्र सार्थ आउंगा ओहो जनाब आत्माराम जी खेरियत कई यह आज अचानक यहां कैसे आना हुआ मलिक मैं इस लायक तो नहीं हूँ अगर हो सके तो मुझे मेरी नोकरी वापित दे दी जी देखो आत्माराम मैं तुम्हारी एक्टिंग और अदाकारी बहुत देख चुका हूँ यह महसूम सा चेहरा बनाकर हाठ जोड़कर फिर से कोई नाटक करने आयो तो बेकार है एक मौका सर्थ सिर्फ एक मौका भीक में देदीजिए सर्थ कुछ नहीं तुम्हें चप्रासी की नोकरी करने को तयार हूं मगर एक बार मौका देदीजिए सर्थ बिस साल तक लगातार तुम्हें मौका तो देता रहा था त्माराम मगर तुम्हें सर्थ एक मौका सर्थ मैं बहुत बनशीब हूं मेरे जवान बेटा मर गया सर्थ मेरी Environ की बिद्वा हो गए मेरे छोटा माजूम पोता यतीम हो गया सर्सर्थ सब मेरे कारण सर उस मासूम के दिल में सुराख है उसी का इलाज करानी के लिए मैं नौकरी आपसे भीक में मांगे रहा हूं सर शरम करो आत्माराम शरम करो कब तक लोगों की मौत और बेमारियों का बाहना बना कर जूट बोलते रहोगे याद है सिर्फ एक महीने की तंख्व की बेहाया बेशरम आद्मी हो तुम से बात करना मैं गुनाहा समझता हूं मेरा यकीन कीजिए सर तुम्हारा अरे तुम तो वह जूटे और मकार इंसानों कि अगर फरिश्टा भी तुम्हारी उंगली पकड़ कर आए और तुम्हारी पैर भी करे तो मैं उसका भी यकीन ना जाता हूं मगर आज स्कूल में पड़ी हुई उस लकड़ हारे की कहानी आदा गई सर जो अकसर लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए चिलाया करता था शेर आया शेर आया और सारा गाउंस की मदद को दोड़ परता था और वहां कोई शेर नहीं होता था एक दिन सच मुछ कर शेर आया मगर उसकी मदद को तब कोई नहीं है वही हाल मेरा भी है सर कल तक मैं जूट बोलता था तो सारा जमाना विश्वास करता था और आज मैं सच बोल रहा हूं तो एक पी इंसान विश्वास नहीं कर रहा है हाला शेर बनकर मुझे खा रहा है मगर जमाना मेरी हालत पर मुस्कुरा रहा है, हम जैसों यही सजा है, सर, यही सजा है आपका समय बर्भाद के, सर, आफकर ना मुस्कुरा रहा है, सर, तब करता है वही जैसों इनका समय थे love यही सक बच्चुरा यही सजा है सर, अदि एगार ओड़त इनका सर, यही सजा है आपका सर, यही सवा की थे प्रभाद के, स चल्ड़त बावका समय है गजय हो आपी है फर्ज से तु भागा अब तक अब, फर्ज की खातिर जीना अपनों का कर्ज चुकाना है, अब वहा के तुझे पजीना तु पाहो बला हो मुकाबिल, तु पाहो बला हो मुकाबिल तुझे चलते ही जाना है, बुराई को अच्छाई में एक रोत बदल जाना है जिसका नाम पर्ज रहे, वो भी तो एक कर्ज है पर्ज समझ कर तुझे को हर एक कर्ज चुकाना है, बुराई को अच्छाई में एक रोत बदल जाना है पर्ज समझ कर तुझे को अच्छाई में एक रोत बदल जाना है पर्ज समझ कर तुझे को अच्छाई में एक रोत बदल जाना है जाना है यह क्या बाबुजी फिर प्यास और रोटी सबसी दाल खाना तो कई दिनों से भूली गए हैं आप कई दिनों से आप चट्नी रोटी ही का रहे हैं बहुत कहते हैं चादर जितनी बड़ी हो इंसान को पैर उतनी फेलाने चाहिए अगर मेरी तो चादर ही छीन गई है अब मुझे सारी जिन्दगी पैर सुकेड़ के सोना होगा ऐसा मत बोलिये बाबुजी मैं अपने हिस्से का खाना बहुत पहले खा चुका हूं यह चट्नी रोटी भी मैं अगले जनम से कर्द लेकर खा रहा हूं बाबुजी हाँ बैटी मेरा सबजी रोटी खाना इतना ज्यादा जरूरी नहीं है जितना जितना मेरे पोते का इलाज कराना जरूरी है और इलाज के लिए पैसा चाहिए और पैसा तो गत्रा गत्रा करके जम्मा करना पड़ेगा अगर अफसूस यह है क्या अत्माराम को यह बात उस वक्त समझ में आई जब घर की दीवारें गिर गई अवलाद का अश्याना उचड़ गया कि कितने पैसे हुए यह रख लिजे अभी तू अभाबी यह पैसे वापिस रख लो लेकिन नहीं बाभी तुम कुछ नहीं कहोगी बाबुजी जिस महनत मजदूरी से दोड़ धूप कर रहा है उनके सारे शरीर पे चले पड़ गये उनके इस गाड़े खून बसिने की कमाई को समाल के रखो हजू की आउपरेशन में काम आएगी बाबुजी की महनत और उनके जागें वे ऐसास को देखकर एक बात तो सच साबित हुई कि सोने को अगर कसोटी पर खारा उतरना हो तो एक बार तो तपती भट्टी से तबकर निकलना ही पड़ता है हजू बेटे यह है यह चौकलेट कौन खाएगा थैंक यू चल पपी दे लुच्चा चरिया दूद वाला इतना पदला दूद बेचता है अरे इससे जादा गाराद पाणी है एक बहिने से बेवकूप बनाता है आज भैंस लेके आ गया जिसको भैंस अरे मिज दूद वानी अभी आपकी आखों के सामने हमने भैंस को दूआ है और दूद निकाल के दिया है फिर भी आप कहती है कि दूद पतला है भैंस वो तो उस दिन भी धोया था और शेनी लगा कर चला गया आज फिर धोया है लेकिन आज हमारा लड़की लोग ने मेड दिन हां कांका मीटर से चेक किया है बूद पतला है पाणी है इसमें कहीं तुम्हारा भैस उल्हास नगर का तो नहीं है उल्हास नगर का अजी उल्हास नगर तो इतना दूर है हमरी भैस वहां से यहां कैसे आएगी नरसल बात क्या है दूदनी जी मतलब दूदवानी जी ये आजकल गर्मी बहुत है ना, तो हमरी भैस सवसुरी दिन भर पानी में घुशी रहती है और भैस का चम्रा कपड़े की तरह पानी को चूशता है और पेट के पतीले में जहां पर दूद जमा है, मिला कर उसको पतला बना देता है इसमें हमरा क्या पॉल्ट है? आइसा, बाहर का पानी तेरे भैस का पेट में घुश जाता है और भैस की तरह तेरा भैस का वाटर्टूप नहीं है दाला चरिया मूँ अ कुतो बिलो, हमको बेकू बनाता है बहुत देखे, तेरे तेरे अरे, अरे, का करती हो दूद वानी जी? देखा हमरे दूद की ताकत, यह हाथ है कि बिजली का खंबा? जादो बखबख नहीं करना, आज तक जितना तेरा दूद पिया है, नी? भैस का? भैस का जितना दूद पिया है, उसका आदा पैसा निकाल आधा? हाँ, हाँ, आधा, अरे वबा, मैंने तो पूरा पैसा भड़ा है नी, और दूद पिया है तो बड़ा आधा आधा नल का पानी, आप जल्दी से पैसे निकालने तो तेड़े को चमणे मैं से निकाल देगी, जल्द कर! कहां से निकाल देए, खापी के हजम हो गया उसको पैट मैं से कैसे और कहां से निकाल सकते हैं। अगर हम आव आपस कहें कि आज तक जितना दूद पिया है उसको बहार निकाल दीजी, तो क्या इस टेंकर से दूद को वापस निकाल सकते हैं? अपना गल्टी मानता है नहीं हुजट करता है कि नो मौतारों मुटा अरे हुआ अरे ये क्या कर दिया लख लाणा का एक्स्कीसमी मैस्टूदवानी आपने इसे इतनी जोर से डाइटार मारा कि इस बिचारे का डर के मारे निकल गया अरे I'm sorry, I'm sorry लेकिन ये तुम क्या किया हमारा फ्रोर गंदा कर दिया हमारे ओफिस को टोइलेर बना दिया इसमें हमरा इसमें हमरा तब रहे हो दो को कि भाल ओडा हो जा हताए मों कि एक कि 2 वड़ पार है जो सबसे लोग पूर देना कड़ीमनि तो packet की आंड़ राःलिक वड़ा जंवीक पारी ढीप साथ पानी मिलते हैं तो फिर यह सब क्या है यह पानी में लेकिन आच से तेरा मेरा प्रिश नहीं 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 मिश दूदवानी ऐसा आचार का करके मेरे कलेजे को अपने पहार जैसे नाजुक पाउं के नीचे मत दपाहिए मैं लुट जाओंगा मैं बर्बाद हो जाओंगा अरे क्या बोलता है मैं क्या बताऊं मिस दूदवानी मैंने आज तक ये बाद अपने दिल में छुपा के रखी किसी को पताई में मुझे आपसे प्यार हो गया है इसीने में दूद में रोज पानी मिलाये करता था कि आप पी-पी कर पतली हो जाएंगी और मैं एक दिल डोली लाओंगा शादी करूँगा अरे जोड़ी लड़की लोग इद उल्लो को उठा कर भार से दो गल्दी करो मेरे पर जुल्म मत कीजिए अगर आपने शादी की तो मैं आज पतने से कर दोगा मैं बर जाएंगा आपकी ओफिस के सामने से जनाजा निकलेगा अरे तुलो जाएंगा मिस दूद्वानर लगता है खरे राम आपसे प्यार करता है और सही मायने में आपका आशिक है अरे छोड़ो छोड़ो शायद आप जानती नहीं आशिक कि कभी हाय नहीं लेनी चाहिए अरे इस हाय से तो धर्ती का सीना फट जाता है बादल रोने लगते है कयामत आ जाती है कयामत अरे नो अरे येस हाँ एक्स्क्यूज मी सर आपका चार बजे सेट नरायंदास के साथ जमीन की डील का अपॉइंटमेंट था चार तो आपको सरी ही हो गया है मैं निकले रहा था तुम्हें काम करो नरायंदास को फोन कर देना कि मैं पांच बज़ तक पहुन जाए ठीक है सर विश्यू अल्द बेस सर थाक्यू खुलू अभी अभी मेरा बस उस्मान आफिस से 10 लाक रुपे लेकर निकला है एक घंटे में वो मिंट रोड से गुजरेगा गुलू इस से अच्छा मौका जिंदगी में दुबारा नहीं मिलेगा क्योंकि उसके पास 10 लाक रुपे क्याश है क्याश क्याश प्राइब क्याश अरे अर्यों भाइव यह क्या ना करते हैं क्या राड़ी का हॉन शुनाएं नहीं देता है क्या विशुरक में वाजाबजाए चले जा रहे हो बेर हो गया करनो तुम लोग क्या चाहते हो एक दस लाग रुपए का चेक है इसे कैश कर दो बैंक बाबो बैंक बाबु क्या बक्ते हो नाए में को बैंक बाबु हूँ और नाए मेरा किसी बैंक से को तालुक है नाए तुम तो खुद एक चलता फिर तब बैंक हो एक काम करो यह दस लाग रुपे का चेक तुम रख लो और नोटों से भरा हुआ बैंक मैं खुद ले लेता हूं नहीं जाब वबैंक शो वबैंक बचाओ बचाओ किर खुद लाग जाग वबैंक हैँ कैसो ग्या पेंपवू मारसलेको! टालास्श 5 कर दोने रदेडरा दिंगा pengição करन है के युजया, वेजि़ा है झाल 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 ये लेजे सेची बेटे तुमने मेरी जान और माल की हिफाज़त करके मुझ पर बहुत बड़ा ऐसान किया है नहीं तुम बेटे इसका बदला तुम नहीं चुका सकता लेकिन फिर भी तुमारे किसी भी काम आ सकूँ तो कहो रुपया पैसा घर तुम्हें जो कुछ बेचे में देख सकता हूं बेटे जी ने सब चीजों की मुझे कोई जरूत नहीं मगर आपसे बिंती है अगर आप आत्माराम जी के दुबारा नौकरी पर रख ले तो मुझ पर आपका बहुत बड़ा इसान होगा नहीं बेटे नहीं ऐसा मत कहा हो जो आइसान तुमने मुझ पर किया है उसके बंदे तो यह कुछ भी नहीं है लेकिन बेटे एक बात तो बटाओ आत्माराम से तुम्हारा क्या तालोग हुए जो बाप का अपने बेटे से होता है तुम आत्माराम के बेटे हो जी वा बेटा वा मुझे तुम पर नाज है खुदा हर बाप को तुम जैसी मत करो तुम जैसा कहोगे वैसा ही होगा शुक्रिया सेची सेची एक और दिन थी है कहो बेटे मेरे बाबुजी से कभी यह यह मत बताएगा कि यह नौकरी उन्हें दुबारा मेरी वजह से मिली है फुप बेटे की दिल की धर्कन का बाप के दिल से क्या तालूक होता है मैं भी महसूस करूँ पेटे मैं भी महसूस करूँ नहीं कहूंगा नहीं कहूंगा नहीं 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 मामोली चूठे का उस्मान सेट आप बज़र्गों का कहना है कि पसीना और खून का बहुत नजदीक का रिष्टा होता है जवानी में इमानदारी से पसीना भाव गए तो बड़ापे में अपना खून अपने से इमानदारी करेगा और फिर वो रगों में बहने वालाँव या उलाद बनकर सहरा देने वालाद हो प्रकाषिक कर चूंगै करें हम जैसे कमजोर लोगों की जब छून में गर्मी होती है तो एमान ढ़ाता है ऑर जब यहांदारा होता है तो अरवानों की दुनियो नाग चुकी होती है चलता हूं सीड़ बहुत काम बाकी है लाय आत्माराम तुम यह नहीं मेरे साथ चलो गये है तुम्हारी वो पुरानी कुर्सी तुम्हारा टेबल तुमको फिर से याद कर रहा है यह इसमाथ सीड़ मुझ पर रह्म मत कर रहू है मैं अब रह्म के काबिल नहीं मैं तुम पर कोई रहन नहीं कर रहा हूं बलकि उल्टा रहन मांग रहा हूं तुम अगर अपनी कुर्सी पर बैठोगे नहीं वह कर्ज मेर उपर रह जाएगा और वह कर्ज अदा किये बिना मैं पर जाओंगा नहीं और अगर चला भी गया तुम मेरा हज कबूल नहीं होगा कि अधवाह नहीं है मेरे से उठो, उठो उठो, चान नहीं, रामवां जी अधी भई ये पार्टी किस खुशी में दी जा रही है आज डाड़ीका दूसरा जनम हुआ है इसी खुशी में यह पार्थी दूसा जनम हुआ है क्या मतलब जी हाँ डैडी को अपने पैदा होने पर या अपनी शादी पर भी इतनी खुशी नहीं हुई होगी क्यों माथ जितनी खुशी उने आज अपने बंद मिल के दुबारा शुरू होने पर हुई है ओ बेटी आखे तरस गई है उसे देखने के लिए ये बाजू परेशान है उसे गले से लगाने के लिए में सूदवानी आप इस लिबास में अड़े प्यारी अब हम दूदवानी नहीं दूदवाली बन गए हैं हम इका रंग मा पूरा रंग गए हैं हमाल लुआ अ माड़ह आप तो दूदवानी से दूदवाली बन गई मगर क्या ये घरयराम से खरय माणी बने के नहीं? अलटन से लिदे भईयान बनाया है तो मैं क्या छोड़ेगी? प्कास नतनी बनाया है छुदो हो जाओ आई खरे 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 रमानी, माहिन के सचे दिल साँ प्यार कंदो आया, जी ये लेला मजनुव के, अरे शीरी फढ़ाद के, हीर रांजा के, सलीम अनालकलिय के, बैच्जू बावडा के, शोले में रसंतिय के, माह सचे दिल सा इनसे प्यार कंदो आया, साही लाला जी का सम, प्रडाम, धहम पत्नी, ये वही है, फोटू वाला, कैमेरे वाला, मताच रहे, मुझे सभापती बना रहा था, मेरी मिल और मेरी दिल के बड़े चर्चे है शहर में, वासिक पत्रिका के लिए, मेरी फोटू खिची, मेरी बीवी की फोटू खिची, और मेरी बेटी की तुझे नहीं छोड़ूंगा ध्रमपती शुरू हो जा डरी डरी यह आप क्या कर रहे हैं यही तो है वो खास महमान जिसे सीने से लगाने के लिए आप तरस रहे थे यही है मिस्टर रवी वही रवी बेटी यह अचानक तुम्हें क्या हो गया यह कोई अंदाज है मिलाने का अंकल आप नहीं जानते जब इश्क हो जाता है तो मिलने मिलाने दोनों के ही अंदाज बदल जाते हैं है ना रादा झाल आप झाल अंदाज बहकने लगते है बातों में शरारत होती है ओखों से पता चल जाता है जिस दिल में मुहबत होती है अंदाज नहतने लगते है बातों में शरारत होती है ओखों से पता चल जाता है जिस दिल में मुहबत होती है कि अंदा खुप होती है हम चल जाता है अंदाज जाज जाजाज दिल में भरत होती है कि अंदाज चल जाता है आई ओड है हम बाल हुआ हुआब अ बाल ख र झाल आद जब तुम से हसी का चल भी लहराए सरूरा जाता है पैमाने अव में उड़ते हैं मौसम कभी हैरत होती है जब तुम से हसी का चल भी लहराए सरूरा जाता है पैमाने हाव में उड़ते हैं मौसम कभी हैरत होती है ये दोर जहां कि आनत है ये प्यार कोई आसान नहीं जिनको भी मिल जाता है ये उनकी पिसमत होती है कर बाले होती है कर दोर भी ल करीड़ कर दोर तर्लाब में प्योड़कार्वाशाथ कि अबर नहीं ही, कि बाले ही बाले ही, कि इनको को आनत All camp कोलो कर दोली पाले है जब मेरे करीब आजाते हो, क्या जानी क्या हो जाता है जब मेरे करीब आजाते हो, क्या जानी क्या हो जाता है जब मेरे करीब आजाते हो, क्या जानी क्या हो जाता है प्यार किसी से करते हैं, वो अपनी मुरादें पाते हैं महभूब मेरे दिलवालों की चाहत ही अबादत होती है अंदाज बहग में लगते हैं, बातों में शरारत होती हैं आखों से पर्णा चल जाता है, जिस दिल में मुहाबत होती है जी आप एक साथ, उसका और्डर मने दे दिया है मैं कमें सर आओ आत्मारामजी आओ नमशकर सर सर, ये अकाउंटन ने मुझे 15,000 रुपे दिये, किस बात कही है तुम्हारी मेहनत के सर, मेरी मेहनत के तुनखात आप हर मेने मुझे दे देते हैं फिर, ये किस लिए आत्माराम तुम्हें तुम्हारे पोते के इलाज के लिए पैसों की जरूरत है उसी के लिए मेरे बेटे की मौत मेरी लापरवाईयों के कारण होगी है तो इसके बेटे के लाज भी मेरी मेनत के पैसे से होगा मेरे बेटे का खून मेरी वज़े से बहा है तो इसके बेटे का इलाज भी मेरे खून से निचोड़ए वब पसीने से होगा सर आपकी इस मेरवानी का बहुत शुक्रिया सर इसे आफ रख लीजीए वाह सुभानल्ला आत्माराम मैं तुम्हारे उसूलों की इज़त करता हूँ इसलिए आज तुम्हें एक और काम सौप रहा हूँ तुम्हारे इमानदारी और काम के जज़बे को देखकर आज से मैं तुम्हारे कांदों पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी का बोज रख रहा हूँ मैं समझा नहीं है यह गोडाउन की चाबियां है आज से सारे गोडाउन की देखरिक तुम ही करोगे आज से तमाम गोडाउन के सुपरवाइजर हो तुम्हारे पढ़ाई बात में करना में पहले दवा तो खाले जो देखना तो फॉन है आगे पर बताए नमस्कार आत्माराम जी के लाज में आप खेरियत जी यह बस बता चला कि आपके पोते की तबियत आज बीटा एक काम को रही है जो तदा जी मेरे चुट्टी अबीटा बाद नो पड़ेंगा जो अब तबियत कैसी है इसकी जी अब बैठीना आत्माराम जी इस उम्र में आपके कांधों पर बहुत बड़ा बोज आ पड़ा है आप चिंता मत कीजिए ऐसे वक्त में गरीब ही गरीब के काम आ सकता है यह रख लीजे आप यह के यह चोटा सा नजराना है दस हजार इसे रख लीजे बच्चे की वीमारी में काम आए देखे आपको यह रखनी होगी और फिर मैं आपको उधार थोड़ी दे रहा हूं यह तो इंसानियत के नाते आपको दे रहा हूं बस आप सिर्फ इसके बदले मेरी थोड़ी सी मदद कर दिया कीजिए कैसी मदद आत्माराम जी सेड जी ने आपको गोदाम का सुपरवाइजर बन है कंपनी से जितना माल बहर जाता है और जितना अंदर आता है वो सारा चार्ज आपके हाथ में तो क्या तो जब पचास बॉक्स भार जाएं तो आप पचीस लिख दिया करें जी अरे सोचते क्या है आत्माराम जी इन अमीरों को हम लोगों ने अपना खुन पसीना जला कर अमीर बनाया है हजार पती से करोर पती बन गई ये लोग और हम हम तो गरीब के घरीब ही रह गए न अब आप ही देखिए वोते के इलाज के लिए चार पैसे नहीं आपके पास आत्माराम जी अगर आप मेरे साथ मिलकर काम करते रहेंगे तो जिंदगी से तकलीफ का नाम निशन मिट जाएगा क्यों क्या कहते हैं आप चुप चुआप कहें मुझे आपसे यहीं उमीद थी आत्माराम जी चलान दसका ही बनाया ना यहां आपने का था दसका बना तो मैंने दसी का बनाया भेरी कुझा ठेरो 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 तुम्हारी बैमानी पर मुझे पहले से शक था लेकन सबूत नहीं था आज आत्माराम जी की वज़े से सबूत भी मिल गया और तुम्हें रंगे हातों पकड़ने का मौका भी है अरेस्टम मॉम्मी देखको वाद मीचे हो लेकर रहे है बेटा में काम कर रहे हूं आ़ ए कर लो कर रहे है आजए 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 क्या हो... आजए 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 अजे, अजे क्या हो अगूल? जावा, क्या हो? अलिल्मस से देखा, भागा था, शायद पैसे देखा, अम गिरकर ब्रियोश हो गया अजे, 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 तो में काम करो, इसे समालो, मैं डॉक्टर का लिकर रहा तो अजे, अजे, बेटा चिंता की कोई बात ने, अभी थोड़ी दर में होश आ जायेगा आत्माराँ अजे, आप जड़ा मेरे साथ आएए निंद पर मेरे, मेरे लिए तो लग साब, क्या बात? आत्माराँ अजे, बच्चे के हालत ठीक नहीं पहले बाद साल डेड़ साल की थी वंगर आप महीने डेड़ महीने की रह गए जितनी जल्दी हो सके ऑपरेशन करवा लीचे वरना आत्माराम जी नमस्कात आप कहीं हिम्मत तो नहीं हार गये ना आप हिम्मत पतारिएगो बबुजी क्योंकि अगर आप हिम्मत हार गये तो हिम्मत खुद हार जाएगी भगवान किसी भी इंसान को उसके होसले और बरदाश से ज़्यदा दुख नहीं देता मगर इंसान अगर खुद हार जाए तो भला वो भी क्या कर सकता है अपने अग्जु को कुछ नहीं होगा अपने अग्जुको कुछ नहीं होगा यहाप का कर्त है बबबुजी और आप इक इसे चुकाना है और आप अबुख्अृ जब ऐसे चुकाएंगे ऑप इसे चुकायंगे यह लो आपका बहुत बहुत शुक्रिया है इसमें शुक्रिया कैसा रवी मुझे तो तुम बार फक्र है तुमने जिस सब्र और धीरच का परिचा दिया है शाहिद यू दुनिया में कोई नौजावान दे सकता है वरना इस जमाने में आजकल के नौजावान जितना कमाते नहीं इसे कहीं ज्यादा खर्च करते हैं अगर तुमने तुमने अपनी कमाई का एक पैसा भी खर्च नहीं किया रवी मुझे पूछने का कोई हक तो नहीं बनता फिर भी दिल पूछने पर मजबूर कर रहा है आप क्या पूछना चाते हैं सर यही पूछना चाह रहा हूं कि इन सब का कारण क्या है कारण तो बहुत बड़ा है सर इल्लुपियों को जमा करने का किसी रोज फूरसत लों बताऊंगा अच्छा आपको बहुत बहुत दन्यवाद ठीक है all the best या रग दो कि अच्छानक आज मेरी याद कैसे आगई कि बापूची को दुबारा नौकरी पर रखकर आपने मुझ पर बहुत बढ़ा आयसान की देखो खबरदार अगर यह ऐसान का लवज लिया तो माफ़ी चाता हूं सिर्ट जी दुबारा यसी गलती कभी नहीं करूँगा मगर सिर्ट जी मैं चाहता हूं के एक उपकार और क्रया आप मुझ पर है यह यह 10,000 रुपय अजय के इलाज के लिए कुछ भी करके किसी भी तरीके से आप इन रुपयों को बाबुजी तक पहुचा दिए क्योंकि अपने हाथों से यह रुपयों ले देकर मैं अपने बाबुजी के बढ़ते विए आतलों रिशास को ठीस नहीं पहुचाना चाहता तुम क्या समझते हो कि मैंने तुमारे बाबुजी को पैसे देने के कोशिश नहीं की लेकिन आत्माराम इतना खुदार इंसान बन चुका है कि वो अपनी जिन्दगी का बोज अपनी मेनत और खून-पसीनी के कमाई से दोना चाहता है सिर्फ अपनी कमाई से अपने बेटे और सिर्जी इससे पहले कि इससे पहले कि बहुत तेर हो जाए आप किसी भी तरह किसे कोई भी बहाना करके इन रुप्यों के बाबुजी तक पहुंचा दीजिए वाह माशा अल्ला क्या खायालात है ठीक है एक बार फिर कोशिश करके देखता हूं तुम्हें और मुझे दे अरे रहा है खुदाफ आखुदाफ इस तो यह किमिकल का ओडर चला गया उन और अगरवाल का वो तो कली चला गया था गट वेरे गड़ चुनल सर्वा कि तुम जाओ कि अजमराम जी जरा इदर आना किस अरे बाई असल बात करना तो मैं भूली गया क्या सर ये जेजे क्लब वालों ने कमाल की रेस रखी है रेस बूड़ों की रेस इस रेस को जो भी जीतेगा उसे दस हजार रुपया इनाम में मिलेगा कि अग्रेशार अरे आत्माराम जी आप क्या हुआ शांस फूल गई मुझा यह मुसाफिर मुसाफिर के जब उसकी मंजिल नजर आ जाती है तो मेरी जैसी हालत वह जाती है लगता है शायद आपने अपने पूते के ऑपरेशन के लिए रखम का बंदोबस कर लिया है करीब करीब यह भाई भाई जमा करके मैंने यह पंदर हजारों पर जमा की है आप आपरेशन शुरू की जिए बाकी के दिज़ार बहुत जल्दी आ जाएंगे मंगर इतनी जल्दी आप डस हजार का बंदोबस करेंगे कहा से तक्सार यह यह देखिए हम जैसे बूरों के र मजबूर की जरुवत को अकवान जरूर पूरी करेंगा देखना मैं जीतूंगा इरेस मैं जीतूंगा कर दो कर दो कर दो कर दो आत्मारामजी आप परेशन के लिए तो जा रहा है और रखवाने चाहा तो अगले अवते आपका पोदा ठीक भी हो जाएगा लेकिन नहीं ड्रक्षाम मुझे मेरा कर्ज याद है अगली अवते मेरी रेस पियर मुझे पूरा विश्वा से को मेरी मदद करेंगा और महीं जीतूंगा तब तक मेरा बोता आपके पास अमानत के तौर पर रहेगा इतनी मेरबानी कर दीजी आज ने तो कभी ऐसा क्या नहीं आत्मारा आज आज पहली बार करूंगा अई अज़ी बटा अच्छो कराना बेटा तेरा दाला सिर्फ देरी ले जिंदा है बेटा ओकरागा ना या वेल्कम कैलाश वर्मा गुलू का मैं आओ कैलाश भाया जेल से आजादी मुबारक हो अभी नहीं गुलू पहले उस बूड़े हराम साथे आत्मराम को जिन्दगी से आजाद कर दूँ फिर मुझे आजादी की मुबारक मत देना मैं भी तो आपका जेल से आने की राह देख रहा था ताकि आपकी आँखों के सामने उस पुड़े शिकार को तड़पा तड़पा के मारूं लेकिन इस वक्तों मिलेगा कहा कैलाश भाया आज जेजे क्लब मैदान में बूड़ों की दौड हो रही है आत्मराम भी उस दौड म में भाग ले रहा है जेजे क्लब मिस्टर मलोतरा अलो मिस्टर महरा अलो मिस्टर बेग अलो मिस्टर अत्मराम नवसे सर जेवादा के आत्मराम जी अल्ड़ बेस्ट थेंगे सर अल्ड़ उस कि अल्ड़ों कि अल्ड़। तर्ड़ों कि ए्रड़ों कि ली अल्या ग्रवादा थेंगे सर भावदा उक ए्राव झाया यफ प्यूड़। अग्याइब कर दो यह वही बुड़े आत्मराम का बेटा है नाए जाए तेखो अगर तुम को मुझसे बतलाने लाए इसे तो हम बाद में देख लेंगे गुलू अगर शुरू होने वाली है पहले उस बुड़े आत्मराम से निपटले चल अगर तुम के सकते देखो अगरे बाबुजी के संदीकी के सकता है में इंत्यान है मैं तुमारा हाच उड़ता हूँ ऩण मुझसे लेका छुम के सकते लेदो है ले लेका के सकतेने लेका सकते है çुमारा है vita रे भी तुमारा हाई हु создवा ध nelle खниनेगा में ढ़्या मैं अड मैं अडुमारा है मैं इप्षश्यान I द जय खुमारा है लो dalा है? झाल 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 झाल